नमस्कार दूस्तो वन इंडिया मैं प्रशान्त आप सभी का स्वागत करता हूँ लेकर भी उनके कई गैंस्ट्रों के सथ संब्न थे 2020 की जानकारी के मताविक शुशील कुमार 5 करोड की संपत्ती के मालिक है। उलम्पिक में देश को मेडल जिताने के बाद भारती रेलवे ने उन्हें 50 लाक रुपे कैश और रेलवे में सरकारी नौकरी दी थी। इसके लावा दिली सरकार की ओर से भी उन्हें इनाम में 25 लाक रुपे कैश मिले थे। इतना ही नहीं हरयाना सरकार और स्टील मंत्राले ने भी पहलवान को 25-25 लाक रुपे का इनाम दिया था। मॉडल टाउन इलाके में D10x6 ब्लॉक का मकान उनकी पत्नी के नाम है जिसकी वज़े से ही शुशील और सागराना के बीच विवाद हुआ था। जिसके बाद शुशील ने सागराना की पीच पीट कर हत्या कर दी थी। फ्लाट के लावा शुशील एक बड़े स्कूल के मालिक भी है, शुशील कुमार ने दिल्ली और गाजियाबाद के बॉर्डर पर टोल टेक्ट वसूलने का ठेका दिल्ली नगर निगम से भी लिया था। पूशार के दुरान सुशील ने कबूल किया कि वो के वल मृतक को सबक सिखाना चाहता था, बता दें, बीदे चार मई को दिल्ली के चछतर साल स्टेडियम में पहलवानों के दो गुटों में मारपीट की खबर सामनी आई थी, मामला हाथा पाई से शुरू हुआ था और ग